भारत और एशिया की पहली महिला Diesel engine driver Mumtaz Kazi. Mumtaz को इस साल महिला दिवस पर राष्ट्रपति की तरफ से नारी शक्ति पुरस्कार मिल चुका है। ये अवार्ड पाने वाली वो देश की सात प्रभावशाली महिलाओं में से एक है। मुमताज 20 साल की उम्र से ही Mumbai से लोकल ट्रेन चला रही है और पूरी तरफ आदमियों का प्रोफेशन कहे जाने वाले इस पेशे में अपना नाम बनाया है। इस वक्त वो रेलवे के सबसे व्यस्त कॉरिडोर की जिम्मेदारी संभाल रही है, छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस, ठाणे। जितना आसान लग रहा है, उनका सफर उतना ही मुश्किल था। वो एक रूढ़िवादी मुस्लिम परिवार से ताल्लुक रखती है और ऐसे परिवार में ड्राइवर बनने के उनके फैसले के हर कोई खिलाफ था। उनके पिता खुद रेलवे के डिवीजन ऑफिसर थे और उन्हें मुमताज का फैसला बिल्कुल पसंद नहीं था, लेकिन मुमताज ने किसी तरह उन्हें मना लिया। मुमताज का बचपन रेलवे कॉलोनी में बीता है। वो बचपन से रेलवे में जाना चाहती थी। मुमताज ने बारहवीं के तुरंत बाद एसएससी की परीक्षा दी और उसमें सेलेक्ट हो गई। उसी समय रेलवे ने अपनी नीतियों में बदलाव करते हुए एक परीक्षा करवाई जिसमें ड्राइवर के पद के लिए महिलाएं भी आवेदन कर सकती थीं। मुमताज ने तुरंत ही ये परीक्षा दी और इसे बहुत अच्छे नंबरों के साथ पास भी किया। साल उन्नीस सौ पचानवे में मुमताज की ख्याति भारत में फैल गई, जब पहली महिला लोकोमोटिव ड्राइवर के लिए उनका नाम लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में दर्ज हुआ। उसके 10 साल बाद उनकी सेवाओं के लिए रेलवे ने उन्हें रेलवे जनरल मैनेजर अवार्ड से भी नवाजा। इस नौकरी की मदद से मुमताज ने अपने दोनों भाइयों को पढ़ाया और उन्हें इंजीनियर बनाया और अपना खुद का मकान भी लिया। आज उनके भाई विदेश में कार्य कर रहे हैं। मुमताज की 2002 में शादी हुई और उनके पति भी एक इंजीनियर हैं। उनके दो बच्चे हैं और जब वो काम नहीं कर रही होती तो अपने बच्चों के साथ समय बिताती हैं, जो हजारों मुश्किलों को झेलकर आगे बढ़ने और समाज में औरतों का नाम ऊंचा करने का सपना देखती हैं।